नमस्ते, मैं Ajay Bhola अर्श कैंपस में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम यजुर्वेद का आठवां अध्याय पढ़ेंगे। इससे पहले हम आठवां अध्याय आरंभ करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली आध्यात्मिक वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक अतिशीघ्र पहुंच जाए। तो आइए गायत्री मंत्र के साथ हम आठवां अध्याय आरंभ करें। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम शांति शांति शांति। आइए आरंभ करते हैं। हे सोमदेव, आदित्य देव की तरह आपको कलश में ग्रहण करते हैं। हे विष्णु, हम आपके लिए स्रोत गाते हैं। आप सोमरस व हमारी रक्षा कीजिए, कोई भी आपका दमन ना कर सके। हे इंद्रदेव, आप अहिंसक हैं, आप हमारे पास पधारिए, आप हवि को ग्रहण कीजिए। आप धनवान हैं, आप अपने दान से हमें भी धनवान बनाइए। हम आदित्यों जैसा स्नेह पाने के लिए इंद्रदेव की उपासना करते हैं। हे पात्र, हम आदित्य देव की प्रसन्नता के लिए आपको ग्रहण करते हैं। आदित्य देव शांत चित्त, आनंददाता तथा देवों और मनुष्यों का कल्याण करने वाले हैं। यज्ञ देवों के प्रति यज्ञ देवों के प्रति हैं। हे अच्छे मन वाले आदित्यगण, आप हम सब के लिए सुखकारी हों। आपकी प्राचीन और श्रेष्ठ मति हमें प्राप्त हो। इससे विपरीत बुद्धि वाले भी यज्ञ भाव में रुचि लें। आदित्य देव की प्रसन्नता के लिए सोम को ग्रहण करते हैं। हे आदित्य, आप सोमरस पीकर प्रसन्न होइए। जो यजमान दंपति श्रेष्ठ वचनों से इनकी उपासना करते हैं, श्रद्धा रखते हैं, उनके पुरुषार्थ पुत्र पैदा होते हैं। धन धान्य भरपूर रहते हैं, घर में सुख शांति रहती है। हे सविता देव, हमारा आज सुखदाई हो, हमारा कल सुखदाई हो, हमारा प्रतिदिन सुखदाई हो। हम सुखदाई घर में रहें, हमारी बुद्धि सुखदाई हो, हम सदा सुख भोगने योग्य रहें। हमने कलश ग्रहण कर लिया है। सविता देव अन्नदाता हैं, वह हमें अन्न प्रदान करने की कृपा करें। आप हमारे लिए अन्न धारिए, वह यज्ञपति का यज्ञ पूरा कराइए। हम अपने सौभाग्य के लिए सविता देव की उपासना करते हैं। हे सोम, आपको कलश में ग्रहण कर लिया है। आप सुखदाता, सुप्रतिष्ठित, विशाल व कर्तव्य पालक हैं। हम आपको नमन करते हैं। सभी देवों के लिए आपकी स्थापना की जाती है। आप देवों के मूल स्थान हैं।
हे सोम, आप बृहस्पति के पुत्र हैं, हमने आपको उपयाम में ग्रहण कर लिया है। हम सोम को पत्नी के साथ ग्रहण करते हैं, हम उनकी बढ़ोतरी करते हैं, अंतरिक्ष पिता तुल्य हैं, हम सब ओर से उनका संरक्षण पाए हुए हैं। हम दोनों ओर से सूर्य के दर्शन करें, हम देवताओं की परम गुहा के दर्शन करें। हे अग्नि, आप पत्नी सहित त्वष्टा देव की भांति सोम पान कीजिए। आप, हम आपके लिए आहुति समर्पित करते हैं। हे प्रजापति, आप वीर्य हैं, वीर्य धारक हैं, आप हमें वीर्यवान बनाइए। आप पराक्रमी हैं, आप हमारे लिए पराक्रम धारिए, हम वीर्यवान व शक्तिशाली हों। हे सोम, आपको कलश में ग्रहण किया गया है, आप हरे रंग के हैं, आप योजन दूर से अपने घोड़ों की सहायता से पधारिए। आप इंद्रदेव के साथ हरे रंग के घोड़ों वाले रथ पर पधारिए। हे सोम, आप उपासना योग्य हैं, हम बार बार आपको आमंत्रित करते हैं, हम उक्त मंत्र से आपकी उपासना करते हैं। आप घोड़ों व गायों के प्रेरक हैं, हम यजुर्वेद के मंत्रों से आपकी उपासना करते हैं, हम अपने अभिष्ट की पूर्ति चाहते हैं। आप देवताओं के प्रति यज्ञ आदि से संबंधित पापों को दूर करने वाले हैं, आप यज्ञ आदि से संबंधित मनुष्यों के पापों को दूर करने वाले हैं, पितरों के प्रति किए गए पापों को दूर करने वाले हैं, आप अपने आप के प्रति किए गए पापों को दूर करने वाले हैं, आप जाने अनजाने में किए पापों को दूर करने वाले हैं, आप हमें सभी पापों से मुक्त करने की कृपा करें। हम वर्चस्वी, दूधपूर्ण, श्रेष्ठ शरीर वाले और मन से कल्याणकारी रहें। त्वष्टा देव हमारे लिए धन धारिये, आप हमें धन देने व कष्ट विहीन करने की कृपा कीजिए। हे इंद्रदेव, आप हमें अच्छा मन, इष्ट गाएं व वीरता वाली भावना दीजिए। आप हमें कल्याणकारी भावनाओं से भरिए। आप ब्राह्मणों द्वारा देवताओं के लिए किए गए कार्यों के प्रति श्रेष्ठ बुद्धि से जोड़िए। यजमानों को, यजमानों की ओर से भेंट की गई आहुति स्वीकार कीजिए। हम वर्चस्वी, दूधपूर्ण, श्रेष्ठ शरीर वाले, मन से कल्याणकारी रहें। त्वष्टा देव हमारे लिए धन धारिये, आप हमें धन दीजिए, आप हमें कष्ट विहीन करने की कृपा करें। हे सविता देव, आप धन धारण करता हैं, हम आपके लिए यज्ञ करते हैं। प्रजापति विधिवान व पालक हैं। अग्नि त्वष्टा देव विष्णु यजमान के लिए श्रेष्ठ संतान व धन धारने की कृपा करें। हम इन सब देवताओं के लिए आहुतियां भेंट करते हैं। हे देवो, यज्ञ सदन आपके लिए सुगम बना दिए गए हैं। आप आसानी से यज्ञ सेवन करने का काम कर सकते हैं। आपके लिए पात्र हवि से भरे हैं, आपके लिए हवि वहन कर कर रहे हैं। आप हमारे लिए धन धारिये, ये सभी अनु आहुतियाँ धन के लिए अर्पित हैं। हे अग्नि, आपने जिनका आह्वान किया है, उन देवों को अपने अपने स्थान पर प्रतिष्ठित करने की कृपा कीजिए। आप यज्ञ में दी गई हवि सारे यज्ञ की आहुतियाँ ग्रहण करने की कृपा कीजिए। हम आपके लिए आहुतियाँ अर्पित करते हैं। हे अग्नि, जिस यज्ञ के लिए आपको यहाँ आमंत्रित किया गया है, उसे आपने अच्छी तरह पूरा किया। इसलिए अब ज्ञान संपन्न आप अपने स्थान की ओर प्रस्थान करते हुए यह आहुति स्वीकार करें। हे देवतागण, आप यज्ञ के ज्ञाता हैं, आप अपने ज्ञात स्थान की ओर गमन कीजिए। आप मन के स्वामी हैं, इस यज्ञ में आपके लिए आहुति अर्पित करते हैं, आप हमारे लिए शुद्ध वायु धारिये। हे यज्ञदेव, आप यज्ञ की ओर जाइए, आप यज्ञपति को प्राप्त होइए, आप अपने मूल स्थान को जाइए, यह आपका यज्ञ है। आप यज्ञपति के पास जाइए, हम आपको आहुति भेंट करते हैं, हम हजारों वाणियों से आपकी स्तुति करते हैं, आप सर्वाधिक वीर हैं, हम इस यज्ञ में आपके लिए आहुति अर्पित करते हैं। आप पृथ्वी पर अजगर के समान खतरनाक मत बनिए। सूर्य के प्रस्थान के लिए वरुण देव मार्ग को सुगम बनाने की कृपा करें। वरुण देव जहां पैर न रख रखे जा सकते हैं, वहां भी मार्ग बना देते हैं, प्रतिघात कर देते हैं, हृदय के कष्ट दूर कर देते हैं। उनके पास दुष्ट नासी हैं, वे प्रतिष्ठित देव हैं, हमारा उन्हें नमन। हे अग्नि, आप जल में प्रवेश कीजिए ताकि जलधार नीचे न गिर पाए। आप असुरों से यज्ञ की रक्षा कीजिए। आप समिधा को ग्रहण करने की कृपा करें। आपकी जीवा यज्ञ का घी धारण करने के लिए प्रेरित हो, हम अग्नि के लिए आहुति अर्पित करते हैं। हे सोम, आपका हृदय समुद्र व जल में है, आपको हम वहां स्थापित करते हैं। आपकी औषधियां और जल हमारे लिए प्रवाहित होते हैं, होते रहें। हे यज्ञपति, हम आपके लिए सूक्त उचारते हैं, विधि विधान पूर्वक आहुति अर्पित करते हैं, आपके लिए नमन। हे दिव्य जल, यह सोम पात्र आपका गर्भ है, आप प्रेम से वह इसका पोषण करते हुए ग्रहण करें। हे सोम, जल आपका लोक है, आप उसकी इच्छा करिए, आप भी सुखी रहिए, हमें भी सुखी रखिए, संरक्षण दीजिए।
हे अवभृत स्नान यज्ञ, आप निचुड़, आप निचुड़ने व निरंतर बहने वाले हैं। आप दैव कृपा से देवों के प्रति हमारे पाप दूर करने की कृपा कीजिए। आप मनुष्यों के लिए, आप मनुष्यों के प्रति किए गए पापों को दूर करने की कृपा कीजिए। आप परेशान करने वाले शत्रुओं को दूर करने की कृपा कीजिए। आपकी कृपा से देवत्व बढ़ता है। दस माह के गर्भ के जरायु के साथ जाइए, जैसे वह वायु जाती है, जैसे वह समुद्र जाता है, वैसे ही आप दस मास के जरायु के साथ उत्पन्न हुए। हे देवी, इसी से आपका गर्भ यज्ञ से संबंधित भावनाएँ रखने वाला है। आपकी यौन इसी से स्वर्गमयी है। अंग अग्नि की तरह पवित्र हैं। मंत्रों से आपका पवित्र समागम होता है। आपके लिए यह आहुति समर्पित है। गर्भदानी, रूपवान, बुद्धिमान, महिमामान और धीर हैं। एक पद वाली, दो पद वाली, तीन पद वाली, चार पद वाली, आठ पद वाली प्रार्थनाएँ भुवनों में प्रसारित हों, आपके लिए यह आहुति समर्पित करते हैं। हे मरुदगण, आप दिव्य व विशिष्ट हैं। आप लोगों के कष्ट दूर करते हैं। आप लोगों की गायों के अच्छे रक्षक हैं। महान पृथ्वी स्वर्ग लोक इस यज्ञ की रक्षा करने की कृपा करें। धन पिपासुओं को भरपूर धन प्रदान करने की कृपा करें। हे इंद्रदेव, आप वृत्रनाशक हैं। आपके घोड़े संकेत मात्र से चलने वाले हैं। आप अपने ब्रह्म ज्ञानी घोड़ों को रथ में जोतिए। प्राचीन सोम को पत्थर से कूटने पर होने वाली ध्वनियों से आपका मन यज्ञ की ओर आकर्षित हो। हे सोम, आपको इंद्रदेव के लिए कलश में ग्रहण किया गया है। आप सोलह कलाओं वाले हैं। आपको इंद्रदेव के लिए इस पात्र को लिया गया है। सोलह कलाओं वाले इंद्रदेव के लिए आपको इस पात्र में ग्रहण किया गया है। हे इंद्र, आप हरि नामक घोड़े हैं। आप शत्रुनाशी हैं। तेज गति वाले घोड़े आपको मनुष्यों के यज्ञ में लेने आते हैं। यजमान ऋषियों की श्रेष्ठ प्रार्थनाओं से आपकी उपासना करते हैं। सोमरस को इंद्रदेव के लिए कलश में ग्रहण किया गया है। यह इंद्रदेव के लिए मूल स्थान है। वे सोलह कलाओं वाले हैं। हम सोलह कलाओं वाले इंद्र के लिए आपको ग्रहण करते हैं।
हे इंद्र, आप शत्रुओं का नाश करने वाले और सोम पीने वाले हैं। तेज गति वाले दो घोड़े आपको यज्ञ स्थल तक ले जाते हैं। हे सोम, आप कलश में ग्रहण करने योग्य हैं। आप, यह आपका आश्रय स्थल है, इसीलिए हम सोलह कलाओं वाले इंद्र की प्रसन्नता हेतु आपको ग्रहण करते हैं। इंद्रदेव से परम और श्रेष्ठ और कोई देव नहीं। वे सभी लोकों में व्यापक हैं। प्रजापति प्रजा के साथ रमण करते हैं। वे सोलह कलाओं वाले हैं। तीनों ज्योतियां तीनों ज्योतियों को अपने में धारे हुए हैं। इंद्र सम्राट हैं, वरुण देव राजा हैं। वे दोनों देव पहले भोग लगाते हैं, उसके बाद हम उस सामग्री का सेवन करते हैं। वाग देवी प्राण के साथ जुड़कर सोम रस तृप्ति देने की कृपा करें, हम उनके लिए आहुति भेंट करते हैं। हे अग्निदेव, आप अपना काम करने में कुशल व पवित्र हैं। आप हमें पूरा वर्चस्व दीजिए, आप हमें श्रेष्ठ वीर्यवान बनाइए, आप हमारे लिए धन धारिए, आप हमें पोषण दीजिए। हे सोम, आपको अग्नि के लिए कलश में ग्रहण करते हैं, हम वर्चस्व के लिए आपको ग्रहण करते हैं। यह आपका मूल स्थान है। आप वर्चस्वियों में वर्चस्ववान देव हैं, हमें भी इसी तरह मनुष्यों में बार बार वर्चस्वी बनाइए। हे इंद्रदेव, आप आज के आप ओज के साथ उठिए। आप सुंदर ठोडी वाले हैं, आप इस पेय का पान कीजिए। हे सोम, इंद्र के लिए आपको चुआ रहे हैं। सोम को इंद्रदेव के लिए कलश में ग्रहण किया गया है। यह इंद्रदेव का मूल स्थान है। हम ओज के लिए आपको ग्रहण करते हैं। इंद्रदेव ओजवान है, वे देवताओं में ओजवान हैं, वैसे ही हम मनुष्यों में भी ओजवान हो जाएं। अदृश्य रश्मियों की अग्नि पताका अनुकरण करती है, वह मनुष्यों को दिखाई नहीं देती। आपको सूर्य के लिए कलश में ग्रहण किया गया है। आप चमकते रहिए, कलश आपका मूल स्थान है। सूर्य प्रकाशमान है, वह देवों में प्रकाशमान है, वैसे ही हम मनुष्यों में प्रकाशमान हो जाएं। ये सूर्य की किरणें विश्व विख्यात हैं, ये दिव्यता वहन करती हैं। सूर्य की किरणें सारे संसार को दृष्टि प्रदान करती हैं। हे सोम, आपको कलश में ग्रहण किया गया है, आपको प्रकाशमान सूर्य के लिए ग्रहण किया गया है। आप यही आपका मूल स्थान है, आप सूर्य के लिए प्रकाशित होइए। हे महिमाशालिनी, आप इस कलश को पूरी तरह सूंघिए, इसके सोम आदि आप में प्रवेश करें। आप पुनः उस ऊर्जा को लौटाइए, वह ऊर्जा हमें हजारों धाराओं के रूप में मिले, हमें दुधारी गायें व धन मिले। हे गोमाता, आप हवन में काम्य हैं, आप चंद्रमा और सूर्य की ज्योति की तरह हैं, आप सरस पृथ्वी पर विख्यात व वध योग्य नहीं हैं। आप हमारे नाम से अच्छी वाणी से देवताओं को बुलाने के लिए बोलिए। हे इंद्रदेव, आप हमारे शत्रुओं व नीचों को मारिए, जो हमें दासता और अंधकार देना चाहते हैं, आप उन्हें अंधकार में ले जाइए। आपको इंद्रदेव के लिए कलश में धारण किया गया है, कलश में ग्रहण किया गया है। आप यहाँ स्थित रहिए, यह आपका मूल स्थान है, आप यहाँ स्थित रहिए। हे वाचस्पति, आप विश्व के कर्मों के सर्जक हैं, आप मन जैसे हैं। आज हम जो अन्न हवन कर रहे हैं उसे स्वीकारिए। आप सज्जनता भरे काम करते हैं, आप विश्व का भरण पोषण करते हैं। आपको इंद्रदेव के लिए कलश में ग्रहण किया गया है, आपको विश्वकर्मा के लिए कलश में ग्रहण किया गया है। यह आपका मूल स्थान है, आपको विश्वकर्मा देव के लिए समर्पित किया जाता है। हे विश्वकर्मा, हम हवि से आपको बढ़ोतरी करते हैं। आप दुख दूर करने वाले हैं। आप यज्ञ के कर्ता धर्ता अपूर्व उग्र विशेष आदरणीय हैं। हम आपका विशेष आवाहन करते हैं। आपको इंद्रदेव व विश्वकर्मा के लिए कलश में ग्रहण किया गया है। यह आपका मूल स्थान है, आपको विश्वकर्मा के लिए स्थापित किया जाता है। आपको इस अग्नि के लिए कलश में ग्रहण किया गया है। हम इंद्रदेव के लिए गायत्री छंद से आपको ग्रहण करते हैं। हम आपको त्रिष्टुप छंद से ग्रहण करते हैं। हम आपको सभी देवों के लिए ग्रहण करते हैं। हम आपको सभी देवों के लिए जगती छंद से ग्रहण करते हैं। हम आपके प्रति अनुष्टुप छंद में वाणी में स्तुति करते हैं। हे सोम, हम जल बरसाने के लिए आपको कंपाते हैं। हम संसार के कल्याण के लिए आपको कंपाते हैं। हम मेघों के जल के लिए आपको कंपाते हैं। आप आनंददायी हैं। हम जल बरसाने के लिए आपको कंपाते हैं। आप मधुमान हैं। आप, हम आपको मधु बरसाने के लिए कंपाते हैं। आप प्रकाशमान हैं। हम प्रकाश की वर्षा के लिए आपको कंपाते हैं। हम दिन स्वरूप सूर्य की किरणों के लिए आपको कंपाते हैं।
सोम बलवान, प्रकाशमान, विशाल व प्रकाश के आगे गमन करने वाले हैं। सोम सोम के आगे गमन करने वाले अभयदाता व जागृत हैं। हम आपको ग्रहण करते हैं, इसीलिए हे सोम, हम आपके लिए आहुति भेंट करते हैं। हे सोम, आप अग्नि का आहार बनिए, आप पथ के लिए भोजन के रूप में प्राप्त होइए, आप वंशवृत्ति व सोम के प्रिय हैं। हे सोम, आप हमारे प्रिय, आप सभी को प्रिय वह सबके लिए तृप्ति दाई हैं। हे गौओ, इन यज्ञ करने वालों के प्रति आपकी प्रीति बनी रहे। घी से भरी हुई यह आहुति आपके लिए अर्पित है। आप इसे अपने धैर्य से ग्रहण कीजिए। जगत को धारण करने वाली पृथ्वी माता के लिए जल धारण करें और उनके लिए उस जल को बरसाएं। आप हमारे लिए पौष्टिक धन धारिए, आपके लिए स्वाहा। हे सोम, आप यज्ञ की समृद्धि करने वाले हैं। आपकी कृपा से हम प्रकाशित हों, आपकी कृपा से हम अमृता पाएं, पृथ्वी से स्वर्ग लोक तक आरोहण करें। आप देवताओं के ज्योतिर्मय लोक को देखने में समर्थ हों। हे इंद्रदेव, आप युवा पर्वतवासी व श्रेष्ठ योद्धा हैं। आप शत्रुओं को पूरी तरह तपाइए और उन पर वज्र से प्रहार कीजिए। आप हमें शत्रुओं द्वारा घेरे जाने व छिपाए जाने से दूर ही रखिए। आप हमारे शत्रुओं पर सब ओर से आक्रमण करिए। आप पृथ्वी, स्वर्ग आदि सब जगह व्याप्त हैं। आप हमें अच्छी व श्रेष्ठ पराक्रमी संतान दीजिए, हमें वीर बनाइए और अच्छी तरह पुष्ट कीजिए। परमेष्ठि नामक यज्ञ में प्रजापति के लिए मंत्र से आहुति दी जा रही है। सोम के लिए अंधसा नामक मंत्र से आहुति दीजिए। स्वीता देव के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। विश्वकर्मा देव के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। पूषा देव के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। खरीद के लिए इंद्र और मरुत को उनके नाम से आहुति दीजिए। खरीद के लिए असुर के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। खरीदे हुए मित्र के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। गोद में बैठे विष्णु के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। अरु पर बैठे हुए विष्णु के लिए नरंधिश मंत्र से आहुति दीजिए। गाड़ी से लाए जाने वाले और आसन पर बैठे हुए सोम हेतु उनके नाम से आहुति दीजिए।
अगिंध्र में स्थित सोम के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। इंद्रदेव के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए अथवा नाम से ले जाए जा रहे सोम के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। विश्व देव को उनके नाम से आहुति दीजिए। हमारे प्रति प्रेम रखने वाले और पालनहार विष्णु को उनके नाम से आहुति दीजिए। सोम से सींचे जा रहे यम को उनके नाम से आहुति दीजिए। सोम से अभिषिक्त किए जा रहे विष्णु को उनके नाम से आहुति दीजिए। पवित्र किए जा रहे वायु को उनके नाम से आहुति दीजिए। पवित्र शुक्र के नाम से, पवित्र शुक्र के लिए नाम से आहुति दीजिए। दूध में गुथे हुए सोम के लिए उनके नाम से आहुति दे दीजिए। सत्तू मिलाकर तैयार किए हुए सोम के लिए उनके नाम से आहुति देकर शोभा बढ़ाइए। विश्वदेव के लिए चमस में रख कर आहुति दीजिए। मायावी असुर के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। रुद्र के लिए उनके नाम से आहुति आहुति दीजिए। घिर जाने पर वात देव के नाम से आहुति दीजिए। नृचक्ष के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। खाने से बचे हुए सोम हेतु उसके नाम से आहुति दीजिए। स्नान के लिए सोम सिंधु है, उन्हें उनके नाम से आहुति दीजिए। समुद्र में रखे हुए सोम के लिए उनके नाम से आहुति दीजिए। जल में व्याप्त सोम को उनके नाम से आहुति दीजिए। जिन देवों के ओज से ओजवान हैं, उन्हें उनके नाम से आहुति दीजिए। जिनके पराक्रम से पराक्रमी हैं, जिनकी क्षमता से सामर्थ्यवान हैं, यज्ञ में प्रथम आहुति पाने वाले देवों के लिए यह आहुति अर्पित की जा रही है। जो यज्ञ स्वर्ग में देवों के पास जाता है, वह यज्ञ हमें प्राप्त कराइए। हमें इष्ट द्रव्य प्राप्त कराइए। अंतरिक्ष को मिलने वाला यज्ञ फल मनुष्यों को प्राप्त कराइए। पितरों और पृथ्वी वाला यज्ञ फल मनुष्यों को प्राप्त कराइए। इष्ट धन प्राप्त कराइए। जो जो यज्ञ फल जिस जिस लोक में गया है, उससे हमारा कल्याण हो। चौंतीस देव जो इस यज्ञ का विस्तार करते हैं, जो यजमानों को पौष्टिक पदार्थ प्रदान करते हैं, उन देवताओं के लिए ये आहुतियां अर्पित हैं। यज्ञ जैसे कार्यों से हम जो धन धारण करते हैं, वह हम ऐसे ही शुभ कार्यों में खर्च करते हैं। यह आहुति देवों को तृप्त प्रसन्न करने की कृपा करें। हम यज्ञ का दोहन व उसका विस्तार करें, वह सभी का दुख दूर करें। यह यज्ञ आठ प्रकार से विस्तार पाए। यह यज्ञ स्वर्ग लोक तक विस्तृत हो। यह यज्ञ हमें श्रेष्ठ संतान प्रदान करे। यह यज्ञ हमें धन प्रदान करे। यह यज्ञ हमें पोषकता दे। यह यज्ञ हमें पूर्ण आयु प्रदान करे। यह इस यज्ञ हेतु यह आहुति समर्पित है।
हे सोम, आप आइए, आप इस यज्ञ को पवित्र करने की कृपा कीजिए। आप हमें सोना, घोड़े, गौ, धन आदि भरपूर वैभव दीजिए। आपके लिए हम यह आहुति अर्पित करते हैं। इसी के साथ हमारा अध्याय आठ पूर्ण हुआ। अगली वीडियो में हम नवे अध्याय के साथ आपके सामने फिर हाजिर होंगे। अगर आप हमारे साथ आगे भी आध्यात्मिक वीडियोस में जुड़े रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और ताकि आने वाली नोटिफिकेशंस आप तक अतिशीघ्र पहुंच सके। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।